आजाटी के आदर्शों को समझे और बया करें अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती एक्ट या कानून उसे खत्म करने की आज से नहीं ये इनकी बहुत पुरानी बहुत वर्सो पूर एक ऐसी साजिस थी और ये करना चाहते थे इसका मैं सबुत दूँगा लेकिन उसके पहले आप एपिसोड देखे उसके पहले आप सभी से निविदन है आपने हारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी जो बटन है जो घंटी का जो आईकोन आप देख रहे हैं बेल आइकोन उसे आप क्लिक करें ताकि जो भी वीडियो में अपलोड करूं वे सारे के सारे वीडियो आपको उसका नोटिफिकेशन समय समय पे मिल जाएगा और वीडियो को आप लाइक करना ना भूले यदि पसंद आए यदि पसंद ना आए तो कमेंट करिए दोस्तों आप अपने सुझाओ दीजिए किसमें क्या कमी रहे गई हम भारत के लोग अनुसुचित जाती अनुसुचित जन जाती अत्याचार निवारान कानून 1989 में लाग हुआ था उस समय देश के प्रधानमंत्री राजवी गांदी थे दोस्तों यह कानून किस अधार पर बना आप सोच रहे होंगे कि फला सरकार का स्रे जाता है स्रे तो जाएगा जिसके कारिकाल में ऐसे काम होते तो रिचित रूप से उसका स्रे उन पर जाता है ल इसमें लिखा हुआ है कि अस्प्रस्ता का निवारण किसी भी तरह से अस्प्रस्ता के प्रकरण नहीं होना चाहिए कानूनी कारवाई होनी चाहिए उसे दंड देना चाहिए ऐसा भारती सविधान कहता है उस आधार पर यह कानून बना लेकिन आपको बता दू आप सुनका राश्चर चकित होंगे जितने भी S.C.S.T. के लोग यदि बीजेपी को बोड़ देते हैं तो वे ये बात आज गोर से सुनें कि बीजेपी आज से नहीं बीजेपी 1989 से ही इस कानून का विरोध करती आये थी और गुपचुप तरिये से इसका विरोध करती थी लेकिन जैसे ही अटल विहारी वाजपई की सरकार बनी उन लोगों ने सविधान की समिच्छा की बात भी कहीं गोश्णा की थी और इस कानून को इस्पेसली रूप से बंद करने की एक साजीस एक मोहीम चलाई थी जिसका जवरदस्त विरोध हुआ उसका इविडेंस में आपको देने जा रहा हूँ कि इसका विरोध किस ने किया था उसके पूर में अनुसुचित जाती जन जाती जो कानून है अत्याचार निवरान कानून है स्सेस्टी एक्ट जो 1989 बना था उस पर जो मानने सुप्रीम कोर्ट ने कहा है इसका दुरप्योग होता है और ऐसा कहकर जो याची का करता ने अपने पक्छ रखा लेकिन सरकार की तरप से कोई पेरवी नहीं की गई उदासींता बरती गई उसका परिणाम ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने या डिसीजन दे दिया है या जो कानून उसको प्रभाव हीन कर दिया है केसे प्रवाव हीन किया है मैं उसका वीडियो में पहले आपको बता चुका हूँ बना चुका हूँ इस चैनल में आपको नीचे एक लिंक दे दिया हूँ आप यह उपर जो डिस्क्रिप्शन जो उपर जो नोटिफिकेशन मिल रहा है आप उसे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि इस कानून में क्या-क्या बदलाव किये गए है तो दोस्तों मैं आपको बता दू जैसे कि मानने सुप्रीम कोड ने कहा है कि इस कानून का दुर्पियोग होता है मैं आज आप सभी से पूछना चाहता हूँ SCST जो है निश्चित रूप से सोसित और वंचित है या पूरा देश जानता है आज भी वो मुख धारा में नहीं आ पाया है आज भी वो अपनी बात को बड़े-बड़े मंचों पर नहीं रख पाता है मैं आपको बताऊं मैं चिनवाडा मद्द्ब्रदेश का रहने वाला हूँ जुन्नार देओ एक तेहसीले चिनवाडा की उस तेहसील के अंतरगत एक डुगरिया ग्राम है जहां पर एक दीपक नागले नाम के वेक्ती के उपर कुछ लोगों ने धार्मिक भावनाय भड़काने का आरोप लगा कर पुलिस के पास ग्यापन दिया बलकि थाने का घराव किया था मुझे जहां तक जानकारी है उस थाने के जो टी आई है उन्होंने जब वह मेसेट पढ़ा तो उन्होंने कहा थी यह तो तार्कीक बात है आप लोग भी तर्क करें इसमें कोई भावनाय केसे हाथ हो गए ऐसा मुझे ग्यात हुआ है तो उस समय मैं बात कर रहा हूँ 9 मार्च की 9 मार्च को इन्होंने उस थाने का घराव किया था उस समय कोई कारवाई टी आई सामने नहीं की थी जो पुलिस है जो थाना प्रभारी उन्होंने कोई कारवाई नहीं की थी लेकिन बीजेपी के नेताओं बीजेपी के वहाँ के जो विधायक है कहा जाता है कि उन्होंने पुलिस में दबाव बनाया दबाव बनाने के बाद भी पुलिस एकदम से कारवाई नहीं कर रही थी दोस्तों और मैं आपको बता दू दस तारीकों दिन में बारा बजे उसी दीपक नागले के घर में 40-50 लोग जाते हैं और गाली गलोच करते हैं अब गाली गलोच क्या करते हैं या बताने की जरुवत नहीं है लेकिन वहाँ पर जाती सूजक सब्द भी कह जाते हैं और ये भी कहा जाता है बहुत जैभीम जैभीम करता है बाबा साहब की बहुत बात करता है निकल बाहर तुझे हम बताते हैं सारी बाते की थी वह आपको बताना मैं उचित नहीं समझता हूँ लेकिन मैं आपको क्यों बता रहा हूँ जैसा कि मानने सुप्रीम कोड ने कहा है कि इस कारून का दुर पयोग होता है इसलिए बताना चाहरा हूँ एक मामला ऐसे तो हजारों और लाखों मामले होंगे दोस्त तो मैं एक description में उसका link डाल दोगों देख लीजिएगा तो दोस्तों मामला यह होता है कि रात के दो बजे थाना प्रभारी आते हैं दीपक नागले के घर में और मोबाइल लेके जब्त कर लेते हैं आप तो जानते हैं लोगों के मोबाइल में पर्सनल मोबाइल में बहुत सा पर दबाव डाला गया बीजेपी के माद्ध्यम से कि उसे गिरफतार करो तो सबसे पहले पुलिस क्या करती एविडेंस खटा करने के लिए साहे मोबाइल रात में लेके जाती और कहती कि सुबह आप मोबाइल लेके आज जाए गताने से ठीक है अब होता यह है मामला कि पता चलता है कि दूसरे दिन 11 तारीक 11 मार्च को 2018 को पता चलता है कि दीपक नागले को उपर 295A 153 का यहां मामला दर्ज हो चुका है इसके अलावा कुन-कुन सी धराएं है उसके डिटेल में जे अच्छे सने मालो लेकिन यह दो धराएं दर्ज हो जाती है और जब यह दो धराएं दर्ज हो जाती है तो दीपक नागले परिवार का यह कहना है कि जिन लोगों ने मेरे घर में आकर गुंडा गर दी यह बात थाना प्रभारी भी जानते हैं जब उनके घर में आये थे बताया गया और इनके परिवार ने 100 डायल किया था पुलीस भी आई थी और उस समय वे जो गुंडे थे भाग जाते हैं 100 डायल था पुलीस में यह बिल्कुल अभी उनको मालूम होगा उनके रिकार्ड में 100 डायल हुआ था कि नहीं हुआ था परिवार ने 100 डायल किया था लेकिन उन पर कोई कारवाई नहीं होती है और दीपक नागले पर कारवाई हो जाती है दार्मिक भावनाई भड़काने पर दीपक नागले पर कारवाई होती है कहने का विपराय यह है आज आप कोई भी तरकिक बात नहीं कर सकते हैं पैसली बीजेपी की जो माइंड है बीजेपी की जो विचारदारा है उसके खिलाप में दिया आप करेंगे तो आपके उपर एक वह धार्मिक भावनाई का जो केस है 295 ए उसके तहत आप पर कारवाई करेंगे अप दोसी हो ना हो तो अदालत तै करेगी लेकिन इसका मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या यह दुर्पयोग नहीं है तो क्या है जब T.I.E. नो तारी को खेते हैं, जो पुलिस अधिकारी नो मार्ज को खेते हैं, ये तो तारकीक बात है, आप तर्क करो उसने जो प्रस्ण किये हैं, और दोस्तों आप जब आप देखेंगे तो उसमें इसी कोई भी भद्धी बात नहीं कही गई हैं, उसने सिर्फ सेर की है और भावनाय किस के हाथ हुई कोई राजपूत परीवार के एक यूबक की किसी मिसरा की जिसे वो میशेज नहीं दिया गया उसकी भावनाय वहाँ से क्यों आहात हो बहुत सरी बाते हैं दोस्तों मुस्पने जाना चाहता हूं लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं उस बेक्तिक पर धार्मिक भावने आहत करने का आरूप लगा कर केस दर्ज कर दिया गया लेकिन अब जो आगे की बात बता रहा है वो गोर से सुनिएगा फिर दीपक नहीं बलकि आसपास बेतूल सार्णी राकिश महाले एक समाजी कार करता वहां क्रश्नकान चोरा से हैं ऐसे काफी जो युवा कार करता है हम भी यहां से सोसर जो चिनवाडा में है चिनवाडा जिले से करीब करीब दो सो देड़ सो आदमी वहां पर ठाने में जाते हैं और आप भी उन पर कारवाई करें जो उनके घर में जाकर गुंडा गर्दी किये थे जिनोंने जाती सूचक मामले उचा ले थे और बहुत बाबा साप का नाम लेता सविधान को जिन लोग ने गाली दी थी बाबा साप का अपमान किया था उन पर आप भी F.I.R. दर्च और काई F.I.R. किस धारा के तहट कीजिए जब भी कोई अपमानित के जाती सूचक के नाम से भारती सविधान कहता है उस पर दंडेनी ये कारवाई होनी चाहिए कठोर कानूनी कारवाई होनी चाहिए और एक्ट भी यही कहता है आपको मैं बता दू अभी तक उन पर कोई क तर्फा बहुत हो है पूलिस कारवाई एक तरफा या पक्शपात पूर क्यों करती है यहां माननी नियाले को पूछना चाहिए पूलिस से पूलिस बिभाक से पूछना चाहिए तो दोस्तों आपको बता ärटो उन पर कोई कारवाई नहीं जहां 200 लोग जाकर थाने में जाकर गेराव करते हैं, ज्यादा लोग ठाने में जाते हैं, अपनी बात करते हैं, पुलिस से रिक्वेस्ट करते हैं, लेकिन F-I-R दर्ज नहीं होती, अट्रिसिटी एक्ट दर्ज नहीं होती, उस समय सुप्रीम कोट का जो अभी बदलाव आया तो उस समय आया भी नहीं था, तो पर में खवर आती दबंगों ने अत्याचार किया वो तताकतित जातीवादी आतंगवादी जो गाओं में रहते हैं जहां पर असिक्षित लोग रहते जो अपने अधिकारों को नहीं जानते हैं जो कहीं ने कहीं उनके दबाओं में रहते हैं आप मुझे बताइए क्या एसे का मामला दर्ज होता होगा जो कि छिनवाडा जिले में जहां पर सभी पढ़े लेखे सिक्षित वर्ग है वो कोल माइन्स का एरिया है वहां पर दोसों से ज़्यादा लोग जाते हैं और पुलिस से निवेधन करते हैं उसके बाद भी कारवाईनी होती है तो क्या आप मुझ अच्छित बहुत सारे लोग हैं जो अपने अधिकारों को नहीं जानते हैं तो क्या वे अपनी बात थानों में जाकर अच्छे से कर सकते हैं क्या आप खुश सोचिए आज भी इस देश के अंदर में दो कानून चल रहे हैं दोस्तों अगोसित रूप से तुम फर्जी करो देश का धन लूटो और देश को बरबाद कर दो भृष्टा चार करो और विदेश भाग जा तब किस कानून का उप्योग करते हुए ऐसे फर्जी वारा करने वालों को देश को लूड़ने वालों को देश की सरकारे देश की पुलिस देश की अन्याले उन पर कारवाई करता है वो तो भाग जाएं केसे भाग गईती सुरक्षा एजन्सिया होने के बाब जूद भी केसे भाग जाते हैं लोग यह कौन से कानुन का उपयोग हो रहा है यह सवाल उठेगा कि ने उठेगा दोस्तो मैं आपको क्लिप दिखाने वाला हूँ कि बीजेपी किस प्रकार से सडियन्त कर रही थी इस एक्ट को खतम करने के लिए उसके पूर और बात करना चाहता हूँ दोस्तो कि जितने भी SCST का जो प्रतिनिजित करते हैं नेता जितने भी अनुसरी जाती जन जाती के जो लोकसभा में हैं करीब 131 लोकसभा सांसद हैं आपने कितने लोकसभा सांसदों के मुह से लोकसभा के अंदर में मामले को उठाते हूँ देखा है यह दी कोई दूसरा मामला आता है महंगाई का बात आती ब्रिस्टाचार की बात आती है कोई political issue होता है तो पूरा सदन की सद बंद हो जाता ठप हो जाता पूरे देश के अंदर में भारत बंद होता है चक्का जाम होता है आंदोलन होते हैं भूख हरताल होते तरह तरह के प्रदर्शन होते हैं आप मुझी यह बताए जो आपके नेता है अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती के नेता हैं उन लो और आप पर आज अत्याचार हो रहा है, आज आपके अधिकार खत्म हो रहे हैं, आपका आरक्षन खत्म किया जा रहा है, सविधान को गाली दी जा रही है, सविधान बदल कर मनुस्मती लागू करने की बात हो रही है, वो भी किसके दुआरा जो सविधान की सपत लेते हैं, अनंत हेगडे ने जो कहा था जो कि केंदरी मंत्री है और उनके प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी इस देश के सविधान को राष्ट का ग्रंथ कहते हैं। तो दोस्तों में ज़्यादा बात ना करते हुए कासी राम जी ने जो एक भास्ण दिया था। बीजेपी खत्म करना चाहती है जब बीजेपी की सरकार आई थी उस समय का ये भास्रण मेरे पास में है तो दोस्तों आईए आप देखते हैं कि कासी राम जी ने क्या कहा था। तो उनको सदा मिलेगी बरश्टा चार के कारण, अपरादी करन के कारण, दुख्य बाजी के कारण, उनको सदा मिलेगी और जिस बीजेपी ने जियो जारी किया, शरूर का शरूर ट्राइब के खलाफ जो एट्रोसिटी होती है उसके बारे में जो उनने जियो जारी किया तो जियो जारी किया 21 को हमने उनको 3700 भी 22 को जियो जारी किया जो भी जो भी शुरूर का शुरूर ड्राइपर एक्ट्रोसिटी होती है उसका मामला धर्ज नहीं करना है उसका मामला धर्ज नहीं करना है बी जे पी दर्ज करे ना करे अड्मिस्ट्रेशन धर्ज करे ना करे हम मामले धर्ज करते जा रहे हैं हम सारे मामले धर्ज करते जा र अम्बेड करवाद को खत्म करने की अम्बेड करवाद को जट से उखाडने की जो काम कांग्रिस ने किया उसके लिए हमने कांग्रिस को सजा दी और बीजेपी जिसने आज शेडूर काज शुरूर ट्राइब के लोगों के साथ दगा किया धोका किया और आज जो उन्होंने ब लो बाबा साहिब चैनल को सब्सक्राइब करना और घंटी बजाना ना भुलिए